मार्केट में समय समय पर हमें कुछ ऐसी सब्जियाँ देखने को मिली जाती हैं जो हमारे लिए काफ़ी नई होती हैं, जिसका इस्तेमाल हमने अभी तक नहीं किया होता है। गांठ गोभी मेरे लिए ऐसी ही सब्जी थी। फिर मैंने इसके बारे में थोड़ा बहुत जाना, इसके seed मंगाए और इसे अपने घर पर ग्रो किया। और फाइनली अगर आपने कभी अपने यहाँ पर गोभी, चाहे बंद गोभी हो, ब्रोकली हो या फिर फूल गोभी हो, अगर अपने यहाँ पर लगाया है बीज से, तो गांठ गोभी आपको बीज से उगाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। और अगर आप मेरी तरह हैं जिसके लिए गांठ गोभी एकदम से नया चैप्टर है, तो बस कुछ मिनट रुक जाइए, आपको भी इसे उगाना बिल्कुल अच्छे से आ जाएगा। सो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इसे हमारे यहाँ पर कोल राबी के नाम से, knol-khol और गांठ गोभी के नाम से जाना जाता है। अभी जो पौधा है ना, ये एक तरह की गोभी ही है, लेकिन जो इसके सब्जियाँ लगती हैं ना, ये दिखने में काफ़ी हद तक सलजम यानी टर्निप जैसी लगती हैं। इस कारण से इसे जर्मन टर्निप के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन इसके नाम से आप कंफ्यूज मत होइएगा। टर्निप की जो स्पीसीज होती है और जो गांठ गोभी की स्पीसीज होती है, ये काफ़ी डिफरेंट है। हालांकि ये ब्रासिकेसिया फैमिली से ही बिलोंग करते हैं, लेकिन ये अलग-अलग स्पीसीज़ है। इसे उगाने के लिए इतना सब आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ, अब इसे उगा ही रहे हैं तो इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। आप ऐसा समझ सकते हैं कि जो गांठ गोभी होती है, ये कैबेज की ही एक अलग वैरायटी होती है। जिस तरह हम सर्दियों में गोभी के प्लांट लगाते हैं, उसी तरीके से हम सर्दियों के महीनों में ही गांठ गोभी के प्लांट भी अपने यहाँ पर ग्रो कर सकते हैं। गांठ गोभी के seed हम सितंबर के महीने से लेकर नवंबर के महीने तक लगा सकते हैं और इनके पौधे अपने यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। गांठ गोभी के जो पौधे होते हैं ना, इन्हें ग्रो करना बहुत आसान होता है। इनके seed लगाने के लिए आपको अपने नॉर्मल गार्डन सोइल लेनी है, अपने गार्डन की मिट्टी लेनी है और उसे एक गमले में फिल कर लेना है। आप चाहे तो आप डायरेक्टली इसके seed मिट्टी में भी बो सकते हैं। बाकी मैं यहाँ पर एक गमले का इस्तेमाल कर रहा हूँ। मिट्टी में हमने थोड़ा सा गोबर की खाद, अच्छे से सड़ी हुई गोबर की खाद मिक्स कर दी है और मिट्टी को मिक्स करते हुए हमने गमले में इसे अच्छे से फिल कर दिया है। अब seed लगाने से पहले ना मैं यहाँ पर वाटरिंग कर रहा हूँ। आप seed लगाने के बाद भी वाटरिंग कर सकते हैं। वाटरिंग करने के बाद हम इसमें अपने seed फैला देंगे। ध्यान रखिएगा कि जो इसके seed होते हैं ये थोड़े बारीक होते हैं और सरसों के दाने जैसे होते हैं। तो इसके seed आपको मिट्टी में बराबर फैला देने हैं और हल्की मिट्टी से इसे फिर से कवर कर देना है। Seed कवर करने के बाद हम फिर से इसमें एक बार शावर कर देंगे पानी का और अपने गमले को फुल सनलाइट की लोकेशन पे रखेंगे। अगर धूप आपके यहाँ पर ज़्यादा है, गर्मी है अभी, तो आप इसे पार्सल साइड में भी रख सकते हैं। बाकी हमारे गमले के ऊपर प्रॉपर धूप आनी चाहिए। कुछ दिनों में हमारे seed जर्मिनेट हो जाएंगे। इस बीच आप गमले में मॉइस्चर मेंटेन करके रखिएगा और ध्यान रखिएगा कि जो आपके गमले हैं इसकी मिट्टी पूरी तरह से कभी ड्राई ना हो। आपको यहाँ पर ओवर वाटरिंग से भी बचना है। तो बस इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रख के आप इनके seed आसानी से लगा सकते हैं। बीज लगाए आज तीन दिन हो चुका है और हमारे गमले में ना एक छोटा सा अपडेट दिखा है। हमारे जो गांठ गोभी के seed हमने लगाए थे उसमें से एक seed जर्मिनेट हो रहा है। अगर आप देख पा रहे हो तो साइड में एक छोटा सा प्लांट निकल रहा है। ये काफ़ी अच्छा साइन है, काफ़ी जल्दी हमारे seed जर्मिनेट कर रहे हैं।
अभी आपको क्या करना है ना कि गमले की मिट्टी में आपको मॉइस्चर मेंटेन करके रखना है और अपने गमले को ऐसी लोकेशन पे रखना है जहाँ इसे प्रॉपरली धूप यानी कहे तो रोशनी मिलती रहे। अब ये डायरेक्ट धूप हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, प्लांट को अच्छे से रोशनी मिलती रहे, बस इतना ही काफ़ी है। और जब तक हमारे प्लांट बड़े नहीं हो जाते हैं तब तक बस आपको मिट्टी में मॉइस्चर का ध्यान रखना है और इसमें अच्छे से धूप आए इस बात का ध्यान रखना है। बीज लगाए आज अड़तीस दिन हो चुका है और हमारे प्लांट काफ़ी बड़े हो गए हैं। प्लांट काफ़ी अच्छे से ग्रोथ भी कर रहे हैं। हमारे जो पौधे हैं ये महीने भर के अंदर ही इतने बड़े हो गए थे कि हम इन्हें ट्रांसप्लांट कर दें, लेकिन बीच में मैं कुछ दिनों के लिए घर पर नहीं था, इस कारण से हम करीबन एक हफ़्ता लेट हैं। तो आप ध्यान रखिएगा, जब आप इसके सीड लगाएं तो महीने भर के अंदर आप इसकी ग्रोथ चेक कीजिए। अगर इसकी रूट अच्छे से डेवलप हो गई हैं और प्लांट आपका थोड़ा बड़ा हो गया है ट्रांसप्लांटिंग के लायक, तो आप इसे ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। ज़्यादा आपको वेट नहीं करना है। तो चलिए जल्दी से हम मिट्टी में पानी डाल देते हैं और फिर हम अपने पौधों को अलग-अलग गमलों में ट्रांसप्लांट कर देंगे। हमने पौधों को अलग-अलग कर लिया है। अब इनके लिए हमें मिट्टी तैयार करना है। गांठ गोभी के जो पौधे होते हैं इन्हें फर्टाइल मिट्टी की ज़रूरत होती है और ऐसी मिट्टी होनी चाहिए जिसके अंदर मॉइस्चर मेंटेन रहे। तो मिट्टी बनाने के लिए ना, अगर आपके पास मिट्टी अच्छी खासी है तो आप नॉर्मल मिट्टी का इस्तेमाल करें और केवल नॉर्मल मिट्टी का इस्तेमाल करें। अगर आपके पास मिट्टी की कमी है मेरी तरह तो आप Coco peat का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया है कि लगभग पचास परसेंट के आसपास मैंने यहाँ पर अपने नॉर्मल गार्डन सॉइल लिया है, तीस परसेंट हमने यहाँ पर Coco peat लिया है और बाकी का बीस परसेंट हमने वर्मी कंपोस्ट और गोबर की खाद दोनों को मिक्स करके लिया है। अब मिट्टी ना हमने यहाँ पर Poly Bag में पहले से बना के फिल किया हुआ है। ये जो Poly Bag मैंने लिया है ना, ये चौबीस बाई चौबीस बाई चालीस सेंटीमीटर का Poly Bag है। आप बड़े साइज़ के गमले का इस्तेमाल कर सकते हैं। बारह इंच से लेकर पंद्रह इंच के गमले काफ़ी सही रहते हैं। तो गमले या फिर Poly Bag में आपको अच्छे से मिट्टी फिल कर लेना है और ध्यान रखना है कि आपके कंटेनर में अच्छे से ड्रेनेज होल होने चाहिए। तो बस गमले में मिट्टी फिल कीजिए, उसमें प्लांट लगाइए और इसमें अच्छे से वाटरिंग करने के बाद अपने कंटेनर को ऐसी लोकेशन पे रखिए जहां आपके प्लांट में कम से कम तीन घंटे की डायरेक्ट धूप आती रहे। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि दिन भर आपके प्लांट में धूप आए, लेकिन हाँ, अगर तीन घंटे की भी धूप आती है आपके प्लांट में, देन आपके प्लांट काफ़ी आसानी से और सही तरीके से ग्रो कर पाएंगे। तो जिनके यहाँ पर दिन भर धूप नहीं रहता है ना, वे लोग भी इसे आसानी से ग्रो कर सकते हैं। बीज से पौधे लगाए आज करीबन एक सौ दो दिन हो चुका है और हमारे प्लांट काफ़ी बड़े हो गए हैं। कुछ प्लांट में हमारी गोभी भी लग गई है और प्लांट हार्वेस्ट के लिए एकदम रेडी है। गांठ गोभी के जो पौधे होते हैं ना, उसके जो नीचे के तने होते हैं ये कुछ इस तरह से मोटे होने लगते हैं और कुछ ही दिनों में ये आपका प्लांट इस तरह से सलजम का आकार ले लेता है और इसी को गांठ गोभी के नाम से जाना जाता है। आप देखें, हमने जो प्लांट लगाया था ना, इस Poly Bag में लगाया था और ये प्लांट काफ़ी बड़ा हो गया है।
इसमें गोभी भी बड़े साइज़ की लगी हुई है। हमने कुछ प्लांट काफ़ी लेट से लगाया था तो उनकी ग्रोथ अभी काफ़ी कम हुई है। उसके प्लांट मैं आपको दिखाता हूँ। इस साइड के जो हमारे प्लांट लगे हुए हैं, इन्हें हमने पीछे से लगाया था तो इनकी ग्रोथ अभी कम हुई है। आप देख सकते हो इसमें अभी अभी गोभी बनना स्टार्ट हुई है। तो कुछ इस तरह से आप भी गोभी के प्लांट Poly Bag में या फिर गमलों में ग्रो कर सकते हो। अगर मिट्टी की बात करें तो मिट्टी में हमने वही नॉर्मल अपना गार्डन सोइल इस्तेमाल किया था, जिसमें हमने Coco peat भी थोड़ा डाला हुआ था और उसमें हमने गोबर की खाद अच्छे से मिक्स की हुई थी। लेकिन जो बाद में हमने प्लांट ग्रो किए हुए थे ना, उसे हमने अपने किचन के वेस्ट पे ही ग्रो कर दिया था और इसका भी रिजल्ट हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। किचन वेस्ट के अलावा मशरूम बैग में जो पुआल इस्तेमाल होते हैं, उसके भी वेस्ट हमारे पास पड़े हुए थे, तो उसे भी हमने मिट्टी में मिक्स करके अपने गांठ गोभी के प्लांट ग्रो कर दिए हैं। इन सब का रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहा। तो जो मेन कंक्लूजन है ना, वह ये है कि इसके लिए जब आप मिट्टी तैयार करो तो ऐसी मिट्टी तैयार करो जो वेल ड्रेन हो, जिसमें मॉइस्चर अच्छे से मेंटेन रहे लंबे टाइम तक और आपकी मिट्टी अच्छे से फर्टाइल होनी चाहिए। तो आप जैसे भी मिट्टी बनाना चाहो बना सकते हो, बाकी ये तीन चीज़ें आपकी मिट्टी में ज़रूर होनी चाहिए। इन सब के अलावे मिट्टी में आपको हमेशा मॉइस्चर मेंटेन करके रखना है। मिट्टी इसकी कभी भी ड्राई नहीं होनी चाहिए, लेकिन हाँ, इसके ऊपर आपको ओवर वाटरिंग भी नहीं करना है, वरना इसके प्लांट पीले पड़ जाएँगे और आपका प्लांट ख़राब हो सकता है। ओवर वाटरिंग और मॉइस्चर में काफ़ी फ़र्क होता है। मिट्टी को जब आप टच करते हो तो ड्राई फील नहीं होना चाहिए। इसको कहते हैं कि मिट्टी में मॉइस्चर है। अगर मिट्टी आप दबा रहे हो और चिपचिपी लग रही है तो उसे ओवर वाटरिंग कहते हैं। तो दोनों में फ़र्क होता है, आप अच्छे से ध्यान में रख के इसमें वाटरिंग कीजिएगा। इसके बाद अगर फर्टिलाइज़र की बात करें तो जो गांठ गोभी के पौधे होते हैं ना, इन्हें न्यूट्रिएंट्स की या फिर कहें तो फर्टिलाइज़र की अच्छी खासी ज़रूरत पड़ती है। जब इनकी सैपलिंग आप ट्रांसप्लांट करते हो और प्लांट हमारे नए मिट्टी में, नए गमले में ग्रो करना स्टार्ट कर जाते हैं, उसी समय से आपको इसके अंदर फर्टिलाइज़र देना शुरू कर देना है। फर्टिलाइज़र में आप गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट, पत्तों की खाद या फिर अगर आपके यहाँ पर जो चाय की पत्ती की खाद बनाई जाती है, उसका खाद आप इसके अंदर दे सकते हो। ये चीज़ें काफ़ी अच्छी काम करती है गांठ गोभी के अंदर। हर 20 से 25 दिन में आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि आपको दो बार से अधिक इनका इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दो बार के अंदर ही आप अपने प्लांट को हार्वेस्ट कर लोगे। और लोकेशन की बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया कि प्लांट को दो से तीन घंटे की धूप मिल जाए उतनी ही काफ़ी है। बाकी टाइम अगर प्लांट को अच्छे से रोशनी भी मिलती है तो उसमें भी आपका प्लांट अच्छे से ग्रो कर जाएगा। तो इस तरह से आप काफ़ी आसानी से अपने यहाँ पर गांठ गोभी के प्लांट ग्रो कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि प्लांट को हार्वेस्ट कैसे करना है। तो जो गांठ गोभी के पौधे हैं ना, इसके पत्ते और इनके जो गोभी लगती है गोल गोल, इन दोनों का इस्तेमाल खाने में किया जाता है। इनकी जो गोभी है ना, इन्हें कच्चा और इन्हें पकाकर दोनों तरीके से खाया जाता है और भी कई तरीके से इनकी सब्जियां बनाई जाती हैं। इसके बारे में आप इंटरनेट पर और ज़्यादा जान सकते हो। गांठ गोभी की जो गोभी होती है ना, ये पाँच सेंटीमीटर से लेकर दस सेंटीमीटर तक बड़े हो जाते हैं।
तो आपको ध्यान रखना है कि जब आपकी गोभी के प्लांट में गोभी लग जाए तो आपको ज़्यादा वेट नहीं करना है, इसे जल्दी से हार्वेस्ट कर लेना है। अगर आप ज़्यादा वेट करते हो तो जो गोभी है ये थोड़ी टाइट होने लगेगी और फिर इसे आप खा नहीं पाओगे। धीरे धीरे करके इसका टेस्ट भी थोड़ा डाउन हो जाता है। इसलिए कोशिश कीजिएगा कि जब नॉर्मल साइज़ की आपकी गोभी लग जाए उसी टाइम पर आप इसे हार्वेस्ट कर लें। अब हार्वेस्ट करना बहुत ही ईजी होता है, आपको बस इसे नीचे से काटना होता है और हो गई आपकी गोभी हार्वेस्ट। तो इसी तरीके से हम अपने सारे गोभी के प्लांट हार्वेस्ट कर लेंगे। जो इसकी मुलायम पत्तियां हैं इसका भी इस्तेमाल खाने में किया जाता है। हालांकि इनकी पत्तियों का किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है इसके बारे में मुझे अधिक जानकारी नहीं है। बाकी आप जो गोभी है इसे आसानी से हार्वेस्ट कर सकते हो। तो अभी ना हमारे तीन गोभी के प्लांट रेडी है, तीन गोभी हमारी रेडी है, तो तीनों को हम जल्दी से हार्वेस्ट कर लेते हैं। इस तरह से हमने तीनों गोभी के प्लांट हार्वेस्ट कर लिए हैं। ध्यान रखना है कि जो नीचे का पोर्शन है, रूट का पोर्शन, इसे आपको पूरी तरह से काट कर हटा देना है। तो यहाँ पर हमारे तीन बड़े-बड़े साइज़ के गोभी के प्लांट हमें मिल गए हैं। फर्स्ट टाइम मैंने इन्हें सीड से अपने यहाँ पर ग्रो किया है और जब मैं इनके सीड लगा रहा था ना तो मुझे लगा था कि शायद, अ, हमारे गोभी में गोभी नहीं लगे और शायद ये वीडियो इनकम्प्लीट ही रह जाए और आपके पास कभी पहुँचे ही ना, लेकिन इतने आसानी से मैं इसे ग्रो कर पाया कि आप देखो सामने हमारे पास हार्वेस्ट पड़ा हुआ है। तो आई होप कि आपको भी ये वीडियो देखने के बाद काफ़ी अच्छा लगा होगा एंड आपने भी काफ़ी कुछ सीखा होगा इस वीडियो से। तो इसी तरीके से आप भी अपने यहाँ पर गांठ गोभी के प्लांट सीड से ग्रो कर सकते हो और आसान तरीके से ग्रो कर सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मेरा नाम है सौरभ, चैनल पर नए हो आपको पता है क्या करना है। तो वीडियो ख़त्म, बाय।